हाँ जी मित्रों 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 मित्रों, क्या हाल चाल है जी आप सबके? Good evening, good morning, good afternoon, जब जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हो। स्वागत है आप सबका आज के इस सेशन में, जहां हम डिस्कस करेंगे अगले दो महीने, अगले दो महीने आपने क्या तीन चीजों से संभल के रहना है। Happy teachers day Ajay sir. आप हमको क्यों बोल रहे हो? क्योंकि हम भी तो बच्चों से सीखते हैं ना, हम भी अपने स्टूडेंट से सीखते हैं, काफी चीजें आपसे सीखने को मिलती हैं। आप हमसे डाउट्स पूछते हो तो हमको समझ आता है कि अच्छा अगली बार क्लास में इस टॉपिक को और अच्छे से पढ़ाना है, तो काफी सारी अच्छी अच्छी बातें होती हैं। मई 25 के लिए ऑडिट की क्लास अभी इतनी जल्दी स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, पहले एफआर और एसएफएम वगैरह कर लो, उसके बाद आप ऑडिट की तरफ जाना। हेलो नमन, श्वेता, तृप्ति, साहिल, मिताली, क्या हाल चाल है सी, क्या हाल चाल है, क्या हाल चाल है। बच्चा कह रहा है इंटर के लिए एबीसी एनालिसिस दे दो, हम पढ़ते ही एबीसी है क्लास में, ठीक है, उसमें क्या तुम BC A B C D C C C वैसे करोगे, इसमें तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Awesome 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 awesome, hello everyone, क्या हाल चाल है जी। So without taking much of your time, because आपका टाइम ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सर हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं कौन सी ऐसी तीन चीजें हैं जिनको अगर आपने टैकल कर लिया, जिनको अगर आपने टैकल कर लिया तो 100% चांसेस हैं कि आप पास हो जाएंगे नवंबर 23 एग्जाम में। सर सबसे पहली चीज जो आपने ध्यान में रखनी है वो क्या है? वो है, वो है, गेस करना चाहोगे? हाँ सर गेस करेंगे। उसका नाम शुरू होता है एफ से, बीच में आते दो अक्षर और लास्ट में आता है आर। जल्दी से बताओ क्या शब्द है ये, जल्दी से बताओ क्या शब्द है, कौन सी चीज है जो रोकती है, कौन सी चीज है जो रोकती है। आकाश सर भी है क्लास में, <laughs> क्या बात है। सरक सरक सरक, जल्दी से बताओ कौन सी ऐसी चीज है जो जनरली सीए स्टूडेंट्स को रोकती है और एग्जाम पास करने से अटकाती है, भले ही सब कुछ आता हो, भले ही सब कुछ आता हो। जल्दी से बताओ, देखते हैं कौन कौन समझदार बच्चा आया है यहाँ पे। वेरी गुड, अजय ने सबसे पहले बताया sir the right answer is fear, डर। अब ध्यान से समझना डर के साथ कैसे डील करना है। ये जो डर है ना, ये बड़ी प्यारी चीज है, हम इस डर से डरेंगे नहीं, इसको अपना प्यार बनाएंगे, इसको अपने साथ लेके चलेंगे। सर ये डर इंपॉर्टेंट क्यों है? Please listen carefully. आप मेरे से सवाल पूछते हो ना कि सर पढ़ाई नहीं हो रही, पढ़ने का मन नहीं कर रहा, हमसे ना सुबह उठा नहीं जाता, हमको रात को टाइम से सोया नहीं जाता, हमसे कोई सवाल होता नहीं है, हमको कोई चीज याद नहीं हो रही। ये सारी चीजें पता है क्यों नहीं हो रही? क्योंकि आपको डर नहीं है, या फिर डर है तो आप डर को चैनलाइज नहीं कर पा रहे। तो ये जो डर है ना, यही आपसे सारा हार्डवर्क करवाएगा, यही आपसे सारा का सारा हार्डवर्क करवाएगा। सो डर से डरो मत, डर को अपने लिए यूज करो, डर को अपने आगे बढ़ने के लिए यूज करो कि डर से हम हार्डवर्क करेंगे, डर से हम और डबल मेहनत करेंगे। यानी अगर आज हम वन एक्स हार्डवर्क कर रहे हैं तो हम टू एक्स करेंगे, थ्री एक्स करेंगे, फोर एक्स करेंगे। अगर कुछ नहीं होता तो देखेंगे क्यों नहीं हो रहा, उसके बाद और मेहनत करके उसको ठीक करेंगे। सारे बच्चे मुझे आज ही वादा करो, आप अपने डर को हार्डवर्क में बदलेंगे। सबसे पहला कमिटमेंट आपने मुझे आज ये करना है कि आप अपने डर को हार्डवर्क में बदलोगे और उसके अलावा कुछ नहीं करोगे। क्या ये पॉइंट क्लियर है? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, क्या आप सब ये वादा करते हैं? देखो पॉइंट ये है, अगर आपने किसी सब्जेक्ट को एक अच्छे टीचर से पढ़ा है, जैसे ऑडिट मेरे से, ठीक है, या फिर आपने अकाउंट्स को किसी अच्छे टीचर से पढ़ा है, लॉ को किसी अच्छे टीचर से पढ़ा, आपका वहां काम हो गया। उसके बाद ना इन सब चीजों पे अगर अपन ने काम कर लिया, अपना एक नंबर काम बन जाता है, कोई दिक्कत की बात होती नहीं है। क्लियर है पॉइंट? जल्दी से बताइए। Very good sir, promise done. दूसरी चीज, दूसरी चीज जो आपको रोकेगी, जो आपको भटकाएगी, जो आपको आपके टारगेट्स अचीव नहीं करने देगी, सर वो क्या है? वो है डिस्ट्रैक्शंस। अब दो मिनट प्लीज मेरी बातें सुन लेना, चैट बॉक्स पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है। सर डिस्ट्रैक्शन क्यों हो रही है? मैं एक बात बोलूं, इसमें आपकी गलती है। सर हमारी गलती कैसे है? मैंने तो आपको नहीं बोला Instagram खोलो, आपने खुद खोला अपने मन से। हाँ सर बात तो सही कह रहे हो। मैंने तो नहीं कहा था स्नैपचैट पे स्ट्रीक बनानी है, तुमको पता नहीं किस बेवकूफ इंसान ने कहा स्ट्रीक बनाने से बड़ा मजा आता है, तुम भी बनाने चले गए। तो ये जो डिस्ट्रैक्शंस हैं, दीज आर योर चॉइस. फिर से बोल रहा हूं, दीज आर योर चॉइस. तो जो आपकी चॉइस है, आपकी चॉइस है, इसका आंसर किसके पास होगा, इसका सॉल्यूशन किसके पास होगा? सर हमारे पास, हमारे पास इसका सॉल्यूशन है। तो जब सॉल्यूशन आपके पास है तो एक्शन लो ना। जैसे मैं बताता हूं, मेरे पास भी मोबाइल फोन था, मेरे लिए भी डिस्ट्रैक्शन थी, तो मैं क्या करता था, सुबह उठ के अपना मैंने डेली प्लानर बना लिया, उसके बाद जाके मोबाइल फोन को साइड वाले कमरे में किसी कबर्ड के अंदर डाल के आ जाता था, स्विच ऑफ मोड पे, खत्म कहानी, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। तो भाई जो आपकी जड़ है, जो आपकी डिस्ट्रैक्शंस की जड़ है, उसी को खत्म करो ना। है हिम्मत तो करके दिखाओ, क्योंकि रिजल्ट के बाद रोने धोने से कुछ नहीं मिलने वाला। मैं पहले ही बता रहा हूं, कोई नहीं सुनेगा आपका रोना रिजल्ट के बाद में फेल हो गया, आईसीआई ने नंबर नहीं दिए, होए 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 करते रहना। No one gives a damn. मैं भाखड़ा नंगल डैम की बात नहीं कर रहा, डैम मतलब किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी बस की है तो डिस्ट्रैक्शन को दूर भगा के दिखाओ ना, असली सीए स्टूडेंट हो तो। मैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी कर रहा हूं, ये बोलने से कोई सीए स्टूडेंट नहीं होता, सीए स्टूडेंट दिल से बना जाता है।
चॉइस से बना जाता है। है हिम्मत तो करके दिखाओ जल्दी से, सारे के सारे बच्चे अभी कमिटमेंट करो मेरे से, अभी के अभी कमिटमेंट करो मेरे साथ कि आप ये चीज करेंगे, आप अपनी डिस्ट्रैक्शंस को एज अ चॉइस खत्म करेंगे। दो महीने की बात है, पूरी जिंदगी के लिए नहीं कह रहा, दो महीने कर सकते हो क्या? जल्दी से बताओ। पुरुषोत्तम, अगर तुम चैट को स्पैम करोगे तो बाबा साइड कर देंगे। जो पूछा है वो बताओ, तुम्हारा ध्यान ही पता नहीं कहां है। है हिम्मत तो बताओ। Very good Shikha, very good Riddhi, नाम लिख लो इनके, ये पास होने वाले हैं। Very good Mohit, very good Shivam, very good Bablu ji, very good Shweta. है हिम्मत सर, शाबाश, खत्म करो ना, कर दिया फोन बंद। वेरी गुड। अभी नहीं, अभी तो वीडियो पूरी तो देख लो, ठीक है। एक बात और रह गई है, एक बात और रह गई है, उसको भी अपन खत्म करेंगे। मैं मैं लेके आया हूं आपके लिए बढ़िया वाला माल, ठीक है, मजा आ जाएगा। वेरी गुड सर, ख्याल रखेंगे, शाबाश। तो ये जो डिस्ट्रैक्शन है आपकी चॉइस है, जितना जल्दी आप अपने फ्यूचर के लिए चॉइस बनाओगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। आई बात समझ? समझ गए sir. Last thing that I want you all to focus on is your health. Sir health का क्या मतलब है? आपने सुना होगा, प्लीज अभी फोकस कर लो, चैट बॉक्स पे ध्यान मत दो, जब देना होगा मैं बताऊंगा। जैसे ही एग्जाम पास आने वाले होते हैं, बच्चे बीमार पड़ना स्टार्ट कर देते हैं। क्या बात करो सर? हाँ, पुराने रुझान उठा लो, पुराना ट्रेंड उठा लो, हर दस में से दो या तीन सीएस छात्र लुढ़कते ही लुढ़कते हैं। कभी किसी को बुखार हो जाएगा, कभी किसी को खांसी जुकाम हो जाएगा, कुछ ना कुछ बीमारी आती ही आती है। सर ऐसा क्यों होता है? ये लोग ना अपने आप को सुपरमैन समझते हैं कि तेरा भाई, तेरा भाई जोगिंदर सोएगा नहीं, तेरा भाई जोगिंदर पढ़ाई करेगा और साथ में मैकालू टिक्की बर्गर खाएगा। क्यों खाएगा भाई? घर का खाना खा जोगिंदर, ठीक है। तेरा भाई पानी नहीं पिएगा, क्यों? पानी बेवकूफ लोग पीते हैं, पानी पीने में थोड़ी मजा है, हम तो वो पिएंगे क्या, रेड बुल पिएंगे, रेड बुल पी के पढ़ाई करेंगे, नालायक। हेल्थ के बेसिक्स को निग्लेक्ट मत करना, बैंड बज जाएगी, सच्ची सच्ची बता रहा हूं। तभी आज मैं आपके साथ इस सेशन को लेके बैठा हूं, क्योंकि दो महीने में इन्हीं चीजों पे आपने फोकस करके चलना है, बाकी चीजें तो निपटती रहेंगी। समझ गए मेरी बात? यस सर। तो हेल्थ में चार पांच बातें बता रहा हूं, प्लीज इन पे फोकस करके चलना। ये बेसिक बातें शायद आपके पेरेंट्स भी आपको बोल बोल के थक गए होंगे, बट कहीं ना कहीं हम निग्लेक्ट करके चले जाते हैं। फोकस, पहली चीज एंड द सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इज स्लीप। कम से कम आप मुझे आज वादा करेंगे that you will take seven hours of sleep every day cumulatively. अब कई बच्चे ना मेरे से पूछते सर सात घंटे इंस्टॉलमेंट में ले लें।
बचपन में ऐसा करते थे? नहीं सर। तो वही करना है ना जो स्कूल वाले सिखाते थे, रात को सो जाओ सात घंटा। सर दिन का क्या करें? दिन में भी अगर तुमको नीड लगती है, दिन में भी अगर नीड लगती है तो पंद्रह से बीस मिनट के लिए, पंद्रह से बीस मिनट के लिए एक शॉर्ट नैप ले सकते हो। This is your choice, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसे घबराना मत कि सर मेरे को ऐसे पंद्रह से बीस मिनट सोना कोई दिक्कत है, नहीं, सो सकते हो, आधा घंटा भी सो सकते हो। लो खुश खुश सर, इतना करेंगे, करेंगे सर। दूसरी चीज, stay hydrated. Sir stay hydrated मतलब पानी पीते रहो यार, जितना पानी पियोगे उतना ज्यादा आपकी बॉडी क्लीन रहेगी, कूल रहेगी, काम रहेगी, दिमाग में बातें जल्दी जाएंगी, हेल्थ अच्छी रहती है तो सब कुछ अच्छा रहता है, बॉडी एनर्जेटिक रहती है, आसानी से कॉन्सेप्ट दिमाग में जाते हैं, सब एकदम बढ़िया रहता है। आई बात समझ? हाँ सर। ईट हेल्दी, दिन की जो शुरुआत है, start of the day, sir ये किसके साथ करें? पांच सोक्ड आलमंड्स, लिख लो इसको, अभी बता रहा हूं, फाइव सोक्ड आलमंड्स, इसके साथ आपने दिन की शुरुआत करनी है। रात को सोने से पहले पांच बादाम भिगो दो, सुबह उनको छील के आपने खाना है। आई बात समझ आ गई सर। दूसरा, जितना हो सके अपनी डाइट में फ्रूट्स इन्वॉल्व करो। पहला निवाला दिन में फ्रूट्स का जाना चाहिए। एप्पल खाना है एप्पल खाओ, बनाना खाना है बनाना खाओ, जो आपको फ्रूट्स मिल रहे हैं फ्रूट्स खाओ, भर भर के फ्रूट्स खाओ, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जितना हो सके हैवी आइटम्स को अवॉइड करो। क्या ऐसा करोगे? करेंगे सर। तो ये आपने बेसिक बेसिक चीजें ध्यान में रखनी है। Plus do go for a walk, दिन में कम से कम थर्टी मिनट्स आपकी वॉक होनी चाहिए। इसको भले ही दस दस मिनट में तोड़ लो, ठीक है, दस मिनट मॉर्निंग में, दस मिनट आफ्टर लंच, दस मिनट इवनिंग में चलेगा, ठीक है। एंड कम से कम पांच मिनट आपने अपने साथ आईज क्लोज करके बैठना है। सर ऐसा क्यों? अगेन कंटिन्यूअस बेसिस पे करोगे तो आपको लगेगा आपका फोकस बन रहा है, एक मेडिटेटिव स्टेट ऑफ माइंड पे आप जा रहे हो, कूल एंड काम माइंड के साथ हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से मिलता है। करोगे या नहीं करोगे आप जल्दी से बताओ, करोगे या नहीं करोगे जल्दी से बताओ, फटाफट सारी की सारी बातें बताओ। हाँ, रात में नींद आती नहीं, मैं बताऊं रात में नींद तुमको क्यों नहीं आ रही? क्योंकि तुम्हारा सोने का कोई टाइम ही नहीं है। कौन है ये रात में नींद नहीं आती? खुशबू, कभी खुशबू आठ बजे सो जाती है, कभी खुशबू दस बजे सो जाती है, कभी खुशबू बारह बजे सो रही है, कभी रात को दो बजे सो रही है, कभी चार बजे सो रही है। रोज खुशबू चुपचाप साढ़े दस ग्यारह बजे जाके सो जाएगी, अपने आप सुबह पांच बजे साढ़े पांच बजे नींद खुलेगी। आई बात समझ? हाँ, ऑडिट की क्लास के बाद पानी पीने की आदत लग गई है, वेरी वेरी गुड, शाबाश sir. And last and the most important thing, एक चीज और बोलूं, वो मैं लिख के नहीं लाया था।
आप कितनी देर यूट्यूब पे बता रहे हो? मैं इसको डिस्ट्रैक्शन में गिन सकता हूं, बट मैं अभी पूछना चाहता हूं आपसे, आप यूट्यूब पे क्यों आते हो? आज का तो समझ आता है कि मैं आपको गाइड करने आया था, आप गाइडेंस लेने आए थे। आप यूट्यूब पे जा क्यों रहे हो? सर हम ना रिविजन्स देखते हैं। अगर आज की डेट में भी तुमको रिवीजन वीडियोस देखने की जरूरत पड़ रही है ना, सॉरी टू से बट तुम लल्लू हो, सॉरी टू से बट तुम लल्लू हो। सर ऐसा क्यों? अरे रिवीजन वीडियोस का काम होता है तुमको रिकॉल करने में हेल्प करना, ठीक है। जब क्लास देख ली और उसको देखे हुए दो तीन महीने हो गए हैं, पांच महीने हो गए, छह महीने हो गए हैं, तो रिकॉल करने में हेल्प करती है। फिर उसके बाद सेल्फ पढ़ना होता है। अभी टाइम किसका है? सेल्फ करने का। सर हमने अभी तक क्लास ही नहीं करी, तो भाई क्लास करके काम खत्म करो। आप अगर इसी तरह रिवीजन ही देखते रहोगे, प्लीज मेरा यह सवाल है, इसका जवाब दे देना मुझे चैट बॉक्स में। अगर आप रिवीजन्स के भरोसे रहोगे, आपका माइंड कैसे ट्रेन होगा सेल्फ रिकॉल करने के लिए? ये बात अगर तुम्हारे दिमाग में चमके, जल्दी से चैट बॉक्स में लिखो यस सर, जल्दी से चैट बॉक्स में लिखो यस सर, फटाफट लिखो, फटाफट लिखो। अगर आप रिवीजन वीडियोस देख देख के रिकॉल कर रहे हो तो मुझे बताओ एग्जाम के तीन घंटे में सेल्फ रिकॉल कैसे करोगे? ये बात अगर क्लिक कर जाए ना तो चैट बॉक्स में लिख दो यस, फटाफट। सर रिकॉल जल्दी हो जाता है, वही तो मैं तुमको कह रहा हूं, तुम्हारी बस की नहीं है सेल्फ रिकॉल करना। बस की होती तो रिवीजन वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं है। सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? आपका भी तो चैनल ग्रो करता है जब बच्चे रिवीजन वीडियोस देखते हैं। भाई साहब मेरी असली ग्रोथ है मेरे बच्चों के मार्क्स में, व्यूज और उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता, बल्कि मोनेटाइजेशन है, पैसे आते हैं। ऐसा पैसा किस काम का जिसमें बच्चा फेल हो रहा हो। मैंने भी कॉस्टिंग पढ़ी है, long term benefit is more than short term benefit. मेरा लॉन्ग टर्म बेनिफिट है बच्चे पास होने में, ना कि इन छुटमुट वीडियो से व्यूज आने में। बात समझ आ रही है? आइए बात समझ। Very good sir, very good sir, very good sir, very good. आइए बात समझ, ग्रेट। तो अभी आपने बस इतना समझना है, अगर आपके सामने दस कॉन्सेप्ट है, नौ कॉन्सेप्ट, आठ कॉन्सेप्ट, कोशिश करो सेल्फ रिकॉल करने की। एक दो कॉन्सेप्ट में अगर दिक्कत आती है रेफर करो रिवीजन वीडियो, कोई दिक्कत नहीं है। बट पूरा दिन रिवीजन वीडियोस देखते रहना, this is not the right thing to do. Clear है बॉस? क्लियर है। वंशिका समझ गई, सीमा जी समझ गई, very good, very good, very good, very good, very good, very good, समझ गए सर। हाँ, रिवीजन वीडियो वीडियो देखते देखते लगता है सब आता है, बाद में लगता है भूल गए। दैट्स द रियलिटी. ठीक है, तो ये बातें आपने ध्यान में रख के चलनी है। इन्हीं बातों के लिए आज मैं शायद आपके साथ बैठा हूं, क्योंकि अगर ये बातें मैं आपको एग्जाम से एक हफ्ते पहले बताऊं ना, आप कहोगे मास्टर जी किस खेत की मूली हो, पहले क्यों नहीं बता के गए। That's why I am discussing with you right now.
Gotcha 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 sir. चलो क्लियर है बॉस, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, शाबाश। तो अब लास्ट में बस मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, इन तीन बातों को डील कर लेना। फियर से डरने का नहीं, फियर को यूज करने का। दूसरी चीज, डिस्ट्रैक्शंस आपकी चॉइस है, या तो मजे ले लो या जिंदगी मजे ले लेगी, ठीक है। तो फिर वो चीज देख लेना, ज्यादा मजे लोगे तो जिंदगी मजे ले लेती है। Make sure you are devoting your time to your studies, nothing else. And last में प्लीज अपनी हेल्थ का ख्याल रखो। एंड एंड में बस उतना ही बोलूंगा, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। और हाँ, अभी तक वीडियो को अगर लाइक नहीं किया, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, कितने बच्चे देख रहे हैं? 473 बच्चे, लाइक्स की संख्या है 140। हम आईसीएआई को दोष देते हैं, आईसीएआई की पास परसेंटेज कम क्यों है, ठीक है। जो जो बच्चा अभी वीडियो को लाइक करेगा सबको पांच पांच नंबर एक्स्ट्रा। सर आपको कैसे पता? आईसीएआई ने मुझे बताया था, ठीक है। सो मेक श्योर आप इसको अच्छे से करें, लगे रहे, पढ़ते रहे, खुशी से पढ़ते रहे, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। And make sure if you are new to the channel do subscribe it for more such videos. बाकी जाओ, मन लगा के पढ़ाई करो। Take care, all the best.